आप देख रहे हैं InDark राजकुमार के साथ। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। दोस्तों, अर्जुन के पापा एक बिजनेसमैन थे, जिस वजह से शहर में उनके कई घर थे। संजय कॉलोनी जहां पर वो रहते थे, उनका वो घर भी काफ़ी बड़ा था। अर्जुन के पापा अर्जुन के हर इच्छा पूरी करते थे, क्योंकि अर्जुन उनका इकलौता बेटा था। अर्जुन के पापा का स्वभाव बहुत ही अच्छा था, पर उनके पापा का एक दोस्त था जो कि उसके पापा का बिजनेस पार्टनर भी था। उनकी एक बेटी भी थी जिसका नाम प्रिया था, जो कि महज 8 साल की ही थी। उस दिन संडे का दिन था। अर्जुन अपने पापा के साथ बैठा बैठा टीवी देख रहा था कि तभी दरवाजे की घंटी बजी। अर्जुन की मम्मी ने दरवाज़ा खोला तो उन्होंने देखा कि प्रिया और उसकी फैमिली थी। प्रिया के पापा कहने लगे कि उन्हें और उनकी पत्नी को किसी काम से बाहर जाना पड़ रहा है और शाम तक वो वापस आ जाएंगे। तब तक वो प्रिया को उनके पास छोड़कर जा रहे थे। ऐसा कहकर वो दोनों वहाँ से तो निकल गए और उसके बाद अर्जुन के पापा को अपने ऑफिस की कुछ फाइल्स चेक करनी थी, तो वो अर्जुन से कहने लगे कि वो प्रिया का ख्याल रखे। अर्जुन 15 साल का था, पर वो बहुत ही बिगड़ा हुआ बच्चा था और उसके पापा उसकी हर इच्छा भी पूरी करते थे, जिस वजह से वो काफ़ी बिगड़ चुका था। अब वो उनकी बात भी नहीं मानता था। वो प्रिया के साथ छत पर खेलने तो चला गया, पर वहाँ जाकर उसने प्रिया को अकेला छोड़ दिया और वापस से वो नीचे आ गया। फिर थोड़ी देर के बाद उसके पापा जब उससे प्रिया के बारे में पूछते हैं तो उसने कहा कि वो छत पर खेल रही है। उसके पापा उसे डांट तो कहने लगे कि तुम उस छोटी सी बच्ची को छत पर अकेला छोड़कर नीचे क्यों आ गए, जल्दी से उसे अभी नीचे लेकर आओ। उसके बाद वो प्रिया को नीचे ले आता है और उसके बाद शाम होने को आई थी, तभी वापस से अर्जुन के पापा के फ़ोन पर एक घंटी बजी तो उन्होंने देखा कि प्रिया के पापा का फ़ोन आ रहा था। तभी वो फ़ोन उठाकर उनसे बात करने लगे। तभी अचानक से कुछ ज़ोरदार से आवाज़ आई और अर्जुन के पापा घबरा गए। वो फ़ोन पर लगातार कहे जा रहे थे कि क्या हुआ आपको, पर काफ़ी देर बाद एक आवाज़ आई जो कि किसी दूसरे की थी। उसने बताया कि उनके दोस्त और उसकी पत्नी का एक्सीडेंट हो चुका है और एक्सीडेंट इतना भयानक था कि कुछ पलों में ही उन दोनों ने वहीं पर दम तोड़ दिया। ये सुनकर तो अर्जुन के पापा के हाथ से फ़ोन फिसलकर नीचे गिर गया। फिर उसके बाद वो उस जगह पर गए जहां उनके दोस्त का एक्सीडेंट हुआ था। उसके बाद से प्रिया अब उनके साथ ही रहने लगी थी, पर जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे तो वैसे वैसे अर्जुन और भी लापरवाह होता जा रहा था और इस कारण से उसके पापा उसे अक्सर डांटते रहते थे।
अर्जुन को प्रिया पर बहुत गुस्सा आता था कि उसकी वजह से उसके पापा उसे हर रोज़ डांटते हैं। फिर एक दिन अर्जुन ने प्रिया को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। वो प्रिया को छत पर खेलने ले गया और मौका देखकर उसे नीचे गिरा दिया। उसने सोचा था कि वो उसे पकड़ लेगा और बस उसे डराएगा, पर वो उसे पकड़ नहीं पाया और प्रिया नीचे गिर गई और उस दिन उसकी भी मौत हो गई। उसके बाद अर्जुन की फैमिली वो शहर छोड़कर दूसरे शहर में शिफ्ट हो गए। ऐसे अब 3 साल निकल गए और उनकी ज़िंदगी अब अच्छी भी चल रही थी। अर्जुन बड़ा होने के साथ साथ अब थोड़ा बहुत ही समझदार हो गया था और उस घटना की बात उसने अपने परिवार को नहीं बताई थी क्योंकि वो घबरा गया था। पर उस घटना के बाद उसमें काफ़ी बदलाव भी आ गए थे। एक दिन अर्जुन के पापा को वापस से बिजनेस के कुछ सिलसिले में एक महीने के लिए उसी शहर जाना था जिसे वो 3 साल पहले छोड़कर आए थे। अभी अर्जुन की भी गर्मियों की छुट्टियां चल रही थी, तो उसके पापा ने सोचा कि इसी बहाने सब घूम लेंगे, तो उनकी पूरी फैमिली अपने पुराने घर में जाते हैं। जब वो वहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि पूरी कॉलोनी एकदम शांत थी। जिस कॉलोनी में काफ़ी रात तक चहल पहल रहती थी, वहाँ आज सुबह के 9 बजे भी एकदम सन्नाटा छाया हुआ था। तभी वो अपने घर की तरफ देखने लगे। उनके घर की हालत अभी ख़राब हो चुकी थी और पिछले 3 सालों से वो घर भी बंद पड़ा था। 2 साल पहले एक फैमिली ने उसे रेंट पर लिया था, पर वो भी एक महीने के अंदर ही वो घर छोड़कर चले गए थे। फिर उन्होंने देखा कि उनके घर के बाहर एक सुंदर सी सफ़ेद कार खड़ी थी और उन्होंने सोचा कि किसी ने कुछ समय के लिए यहाँ पर पार्क कर दी होगी। वो घर के अंदर गए तो अंदर से भी घर काफ़ी साफ दिखाई दे रहा था, बस बाहर से ही वो पुराना लग रहा था और उस घर में कोई भी नहीं रहता था। फिर भी घर अंदर से बिल्कुल सही था। तभी उन सभी को बाथरूम में पानी गिरने की आवाज़ आने लगी। वो सब एकदम से हैरान हो गए कि इस घर में तो कोई है ही नहीं, तो फिर पानी की आवाज़ कहाँ से आ रही थी। वो सब ऊपर वाले बाथरूम में गए तो वहाँ जाकर उन्होंने देखा कि बाथरूम का नल चालू था। सभी एक पल के लिए हैरान से हो गए कि आखिर ये नल अपने आप कैसे चालू हो गया। बाद में उन्होंने उस बात को नज़रअंदाज किया और वापस से नीचे आ गए। अब अर्जुन के पापा अपने काम से घर से बाहर चले गए और अर्जुन की मम्मी भी घर का कुछ सामान लाने के लिए बाजार चली गई थी। अर्जुन सफ़र करके आया था तो उसने सोचा थोड़ा आराम कर लेता हूँ। ऐसा सोचकर वो अपने कमरे में सोने चला गया और वो जैसे ही सोया तो उसे ऐसा लगा कि जैसे नीचे से उसे कोई आवाज़ लगा रहा हो। तभी वो नीचे गया पर वहाँ पर कोई था ही नहीं। जब वो वापस आया तो उसने देखा कि उसकी मम्मी उसके रूम में बैठी थी और वो उसे देखकर चौंक गया।
अर्जुन कहने लगा कि अरे मम्मी, आप तो बाज़ार गई थी ना, तो आप अचानक से मेरे रूम में कैसे आ गई? तो उसकी मम्मी ने कहा कि अरे आज मैं थोड़ा थक गई हूँ तो सामान कल ले आऊँगी, और मेरे कमरे के स्विच ख़राब हो गए हैं तो शायद इस कारण से एसी और पंखा दोनों ही नहीं चल रहे हैं, इसलिए मैं तेरे कमरे में आ गई। उसके बाद अर्जुन ने कहा कि ठीक है मम्मी, आप मेरे कमरे में सो जाइए। अभी वो दोनों ये सब बातें कर ही रहे थे कि तभी दरवाजे की घंटी बजी। तभी अर्जुन ने दरवाज़ा खोला तो वो जैसे ही दरवाज़ा खोला तो उसके तो होश ही उड़ गए। वो एकदम शांत हो गया। उसने देखा कि उसकी मम्मी बाहर दरवाजे पर खड़ी थी और वो उन्हें देखकर चौंक गया था। तभी उसकी मम्मी अंदर आते हुए कहने लगी कि तुम मुझे देखकर ऐसे चौंक क्यों रहे हो? मेरा फ़ोन घर पर रह गया था और सामान की लिस्ट भी उसी के अंदर थी, तो वो लेने के लिए आई है। तभी अर्जुन ने कहा कि अभी कुछ देर पहले आप मेरे रूम में बैठे थे और मेरे से कह रहे थे कि आज आप थक गई हैं तो बाजार नहीं जाएंगी। तो उसकी मम्मी ने कहा कि मैं तो तेरे सामने घर से बाहर गई थी और अभी तेरे सामने घर के अंदर आई हूँ, तो फिर मैं तेरे कमरे में बैठे बैठे तेरे से बात भला कैसे कर सकती हूँ। तभी अर्जुन ने कहा कि मम्मी आप मजाक मत कीजिए, आप सच में मेरे साथ मेरे कमरे में बात कर रही थी ना? तो उसकी मम्मी ने कहा कि तू कैसी बातें कर रहा है बेटा, मैं तो अभी तेरे सामने बाहर से आई हूँ। अर्जुन भाग तो अपने कमरे की तरफ गया और उसने देखा कि उसके कमरे के बेड पर उसकी खुद की लाश पड़ी हुई थी, जिसे देखकर वो जोर से चिल्लाने लगा। उसकी चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उसकी मम्मी उसके कमरे में आ गई। तभी उसने देखा कि अर्जुन पूरा पसीने से भीगा हुआ कमरे के बेड के सामने खड़ा था और बेड को ही घूरे जा रहा था। तभी उसकी मम्मी उससे कहती है कि क्या हुआ अर्जुन, तू चिल्लाया क्यों था? तो अर्जुन ने कहा कि देखो ना मम्मी, ये बेड पर मेरी लाश पड़ी हुई है। तो उसकी मम्मी ने कहा कि उस बेड पर तो कुछ भी नहीं है। तो अर्जुन वापस उस बेड की तरफ देखने लगा तो वहाँ पर अब भी कुछ नहीं था। तभी वो घबरा गया कि उसके साथ ये हो क्या रहा है। उसके बाद शाम हो गई और अर्जुन के दिमाग में पूरे दिन ये सब ख्याल घूम रहे थे। रात को अर्जुन खाना खा के अपने कमरे में सोने के लिए चला गया। जब वो सोने लगा तो उसे ऐसा लगा जैसे कि कोई उसके कमरे की खिड़की से उसे देख रहा है। तभी उसने खिड़की की तरफ देखा पर वहां पर कोई था ही नहीं। तभी उसे कुछ आवाज़ आई कि यहाँ पर जल्दी आओ। वो आवाज़ खिड़की की तरफ से आ रही थी और अर्जुन डरता हुआ खिड़की के पास गया और बाहर की तरफ देखने लगा कि चारों ओर अंधेरे के अलावा कोई भी दिखाई नहीं दिया। वो जैसे ही पीछे मुड़ा तो उसने देखा कि उसके सामने एक लड़की खड़ी थी जिसका चेहरा बहुत ही डरावना था। वो देखकर एकदम से सहम गया। तभी उस लड़की का साया वहां से गायब हो गया और उसके बाद वो अपने बेड पर आकर सो गया। वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ था। तभी उसे वापस से अपने बगल में किसी के होने का एहसास हुआ। उसने जैसे ही पलट कर देखा तो उसे फिर से उसी लड़की का साया दिखाई दिया और वो डर के मारे चिल्लाने लगा।
पर थोड़ी देर के बाद उसे एहसास हुआ कि उसके गले से आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। अब वो बहुत ही ज़्यादा डर गया और वो कमरे का गेट खोलकर अपने मम्मी पापा के कमरे के पास गया। वो उनके कमरे का दरवाज़ा खटखटाने ही वाला था कि तभी वो साया उसके सामने आ गया और हंसते हुए कहने लगा कि ये सुनकर अर्जुन पीछे की तरफ जाने लगा कि तभी उसका पैर फिसल गया और पीछे सीढ़ियों से नीचे गिर गया। उसके गिरने की आवाज़ से उसके पापा और मम्मी की नींद खुल गई। वो कमरे से बाहर आए तो उन्होंने देखा कि अर्जुन सीढ़ियों से नीचे गिरा हुआ था और उसके सिर से खून निकल रहा था। उसके पापा उसे हॉस्पिटल लेकर गए। थोड़े दिन में अर्जुन ठीक हो गया, पर ठीक होते उसके साथ अजीब अजीब सी घटनाएं होने लगी। अब उसे ऐसा महसूस होने लगा था कि उसके कमरे में उसके अलावा कोई और भी रहता है। उसके बाद उसने ये सब बात अपने पापा को बताई तो उसके पापा ने वो घर छोड़ने का फैसला कर लिया। अगले दिन उन्होंने वो घर खाली कर दिया, पर जब वो घर से बाहर निकले तो उन्हें लगा कि वो तीन लोग हैं, पर उनके साथ एक और जन भी था जो उनके साथ साथ वो घर छोड़कर उनके साथ जा रहा था। अर्जुन को ऐसा महसूस हो रहा था कि कार में उसके पास कोई है, पर जब भी वो अपने साइड में देखता तो उसे कोई भी दिखाई नहीं देता था। अब अर्जुन के फैमिली नए घर में शिफ्ट तो हो गए थे, पर अर्जुन के साथ वो घटना इस घर में भी घटती थी। हर रोज उसके साथ अजीब अजीब सी घटनाएं हो रही थी। उसे हर वक्त डर लगा रहता था। फिर उसके बाद उसके पापा एक बड़े पंडित के पास गए। उसके बाद उस पंडित ने बताया कि किसी छोटी बच्ची का काला साया अर्जुन के ऊपर मंडरा रहा है। उसके बाद अर्जुन ने उन्हें सब कुछ बताया कि कैसे गलती से बचपन में उसकी वजह से प्रिया की मौत हुई थी और उसके बाद उस पंडित ने प्रिया के साये से अर्जुन का पीछा छुड़ाया और उसके बाद से अर्जुन की फैमिली वो शहर छोड़कर हमेशा के लिए चली गई। तो दोस्तों, इस कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो मैं आपका दोस्त राजकुमार जल्द ही मिलूंगा ऐसी एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।